रात की आराधना में इस संध्या के समय हम सब लोग मिलकर, आप जो यहाँ पर हैं और जितने भी लोग ऑनलाइन इस समय हमारे साथ जुड़ेंगे, मैं आप सबों का यीशु मसीह के नाम पर हार्दिक स्वागत करता हूँ इस प्रार्थना में भाग लेने के लिए। जब हम इस प्रार्थना में भाग लेंगे तो विश्वास करें कि जब हम प्रार्थना करते हैं तो प्रभु हमारी सुनते भी हैं। अगर आप ये विश्वास नहीं करते हैं कि हम जो प्रार्थना कर रहे हैं वो सुनी जा रही है या संदेह करते हैं, तो बाइबल कहती है कि वह हवा के द्वारा छितराई हुई लहरों के सदृश है जो इधर उधर डोलती रहती है। इसलिए यीशु ने भी कहा कि जब तुम प्रार्थना करो तो ये विश्वास करो कि जो कुछ तुम प्रार्थना में मांग रहे हो वो तुम्हें मिल गया है। हमारी प्रार्थना विश्वास से निकलनी चाहिए। अगर आपको विश्वास नहीं है, आत्मा में ये विश्वास नहीं हो रहा है कि प्रभु मेरी सुन रहा है या प्रभु के करीब हूं मैं, प्रभु की उपस्थिति का एहसास नहीं हो रहा है, तो आपको और मेहनत करने की आवश्यकता है, और प्रार्थना में बढ़ने की आवश्यकता है, और प्रभु की उपस्थिति में बैठने की आवश्यकता है। तब हमारे अंदर विश्वास उत्पन्न हो जाएगा। आप जानते हैं यीशु के शिष्यों ने यीशु से क्यों कहा था कि हमारा विश्वास बढ़ाइए? और यीशु ने उनसे कहा था कि यदि तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी हो और तुम इस शहतूत के पेड़ से कह दो कि यहां से उखड़ कर समुद्र में चला जा, लग जा, तो वह तुम्हारी बात मान लेगा। क्या सचमुच राई के दाने के बराबर विश्वास होने से हमारा काम होगा? अब कुछ लोग कहते हैं कि अगर विश्वास थोड़ा भी हो तो चलेगा। अगर विश्वास थोड़ा भी है और चलेगा तो पेत्रुस और अन्य शिष्यों को यीशु से डांट नहीं खानी पड़ती। जब जब उन्होंने अविश्वास व्यक्त किया, विश्वास कम हुआ, तब तब यीशु ने उनसे कहा, रे अल्प विश्वासियों, डरते क्यों हो? तो राई के दाने का महत्व क्या है? राई का दाना एक तो ठोस होता है, दूसरी बात राई का दाना बहुत छोटा होता है लेकिन उससे पेड़ बहुत बड़ा निकलता है। ठीक इसी तरह हमारा विश्वास ठोस होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, मजबूत होना चाहिए। तो आइए इस समय हम विश्वास के साथ इस आराधना में भाग लेने जा रहे हैं। जब जब आप इस आराधना में भाग ले रहे हैं, आपको विश्वास करना है कि प्रभु इस प्रार्थना के द्वारा मेरे जीवन में कार्य करेंगे। उससे भी बढ़कर प्रभु का प्यार, प्रभु का प्रभु की दया, प्रभु की माफी इस आराधना के दौरान मैं महसूस करूंगा। सबसे बढ़कर यह है कि हम प्रभु को महसूस करें, उससे बढ़कर कुछ नहीं हो सकता।
है ना। हमारे लिए चमत्कार करना, प्रभु का चंगाई देना या और कुछ करना वो सेकेंडरी है, लेकिन सबसे पहले हमें प्रभु का अनुभव प्रार्थना में करना। चलिए प्रार्थना करें, आंखें बंद रखें, प्रार्थना करें। दयालु पिता, तुझे धन्यवाद, तेरी महिमा, तेरी स्तुति, तेरी आराधना आज के सुंदर समय के लिए, साथ ही साथ तेरी दी हुई सभी आशीषों, कृपाओं और वरदानों के लिए। प्रभु, हम अति उत्साहित हैं तेरे सम्मुख आने आते हुए। हमारा हृदय आनंद से भर गया है क्योंकि हम तेरे पास आए हैं। जैसे माता मरियम ने कहा, मेरी आत्मा प्रभु का गुणगान करती है, मेरा मन अपने Muktidata ईश्वर में आनंद मनाता है। प्रभु, हम भी तेरे आनंद से इस समय भर गए हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हम तेरे पास आ गए हैं। धन्यवाद पिता, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद पवित्र आत्मा। चलिए प्रार्थना करें, अपने अपने शब्दों में प्रभु को धन्यवाद दीजिए, प्रभु की आराधना कीजिए, स्तुति करना शुरू कीजिए। जब आप प्रभु की स्तुति करते हैं, प्रभु आपके जीवन में उसी समय वो अपनी उपस्थिति को अनुभव कराएंगे। चलिए एक साथ मिलकर प्रभु की स्तुति और आराधना हम अपने अपने शब्दों में करते जाएंगे। धन्यवाद यीशु। Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah.
लेब्रा सहंदराबा शेखे रेबे रेबे।
Hallelujah, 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 hallelujah.
Thank you Lord, hallelujah. धन्यवाद, तेरी उपस्थिति से हमें भर दे। हर प्रकार की कमी कमजोरियों को हमारे जीवन से इस समय मिटाने की कृपा कर यीशु।
तेरी स्तुति, तेरी महिमा, तेरी आराधना प्रभु यीशु। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया।
तेरे पवित्र लहू से शुद्ध कर, एक एक कोने को, एक एक शरीर के अंग को शुद्ध कर, पवित्र कर।
यीशु, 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 यीशु।
Thank you Lord, thank you Lord.
Hallelujah, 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 hallelujah.
धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु।
Hallelujah, hallelujah. आमीन, आमीन।
प्रार्थना करें, प्रार्थना करें, प्रार्थना करें।
यीशु, यीशु, यीशु।
अपने आप को प्रार्थना में डुबोइए।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
इस समय, इस समय प्रार्थना में चले जाएं, गहराई में, गहराई में।
hallelujah, hallelujah, hallelujah.
यीशु ने अपने शिष्य योहन पेतरुस से कहा, नाव को गहरे पानी में ले चलो।
सामर्थ, सामर्थ, तेरी महिमा प्रभु यीशु। हालेलुया, हालेलुया।
अपनी आत्मा को इस समय उस गहराई में डुबोइए।
यीशु, यीशु,
प्रार्थना की गहराई में इस समय आत्मा डूब जाए।
यीशु, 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 यीशु।
धन्यवाद, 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 धन्यवाद। Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. यीशु, यीशु, यीशु। Hallelujah, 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 hallelujah. यीशु, यीशु, यीशु। Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah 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 hallelujah
Hallelujah, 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 hallelujah.
hallelujah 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 गाएं।
Hallelujah, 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 hallelujah.
जय जयकार जय जयकार यीशु तेरी जय जयकार।
Hallelujah, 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 hallelujah.
जय जयकार जय जयकार यीशु तेरी जय जयकार।
Hallelujah, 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 hallelujah.
जय जयकार जय जयकार यीशु तेरी जय जयकार।
Hallelujah, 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 hallelujah.
जय जयकार जय जयकार यीशु तेरी जय जयकार।
Hallelujah, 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 hallelujah.
जय जयकार जय जयकार अब्बा तेरी जय जयकार।
Hallelujah, hallelujah,
सब लोग मिलकर गाएंगे, तारीफ करें।
हालेलुया।
जय जयकार जय जयकार अब्बा तेरी जय जयकार।
Hallelujah, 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 hallelujah.
जय जयकार जय जयकार अब्बा तेरी जय जयकार।
Hallelujah, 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 hallelujah.
जय जयकार जय जयकार अब्बा तेरी जय जयकार।
Hallelujah, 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 hallelujah.
जय प्रभु यीशु जय जय नाम, जय प्रभु यीशु जय जय नाम।
Hallelujah, hallelujah,
मिलकर गाएंगे, तालियां बजाते हुए प्रभु की स्तुति।
हालेलुया।
जय प्रभु यीशु जय जय नाम, जय प्रभु यीशु जय जय नाम।
Hallelujah, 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 hallelujah.
जय प्रभु यीशु जय जय नाम, जय प्रभु यीशु जय जय नाम।
Hallelujah, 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 hallelujah.
जय जय नाम यीशु जय प्रभु यीशु जय जय नाम।
Hallelujah, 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 hallelujah.
तेरी महिमा गाते हैं, तेरी महिमा गाते हैं।
Hallelujah, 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 hallelujah.
परम पिता तेरी जय जयकार, पावन आत्मा जय जयकार।
Hallelujah, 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 hallelujah.
तू महान सर्वशक्ति, तू महान सर्वशक्तिमान।
Hallelujah, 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 hallelujah.
यीशु तेरी जय जयकार, यीशु तेरी जय जयकार।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
जोरदार ताली बजाते हुए hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah.
तेरी महिमा गाते हैं, आराधना हम करते हैं।
Hallelujah, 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 hallelujah.
तेरी महिमा गाते हैं, आराधना हम करते हैं।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
एक साथ मिलके हालेलुया, हालेलुया,
हालेलुया।
आत्मा में हालेलुया, हालेलुया,
हालेलुया, हालेलुया।
यीशु तेरी जय जयकार, आत्मा तेरी जय जयकार।
Hallelujah, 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 hallelujah.
जीवन दाता जय जयकार, आनंद दाता जय जयकार।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
जोरदार ताली बजाते हुए हालेलुया, हालेलुया,
हालेलुया।
prabhu ki Aradhana.
Hallelujah, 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 hallelujah.
खोल दे, खोल दे स्वर्ग द्वार अब खोल दे।
Hallelujah, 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 hallelujah.
खोल दे, खोल दे स्वर्ग द्वार अब खोल दे।
Hallelujah, hallelujah,
जोरदार तालियों के साथ
हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया।
आमीन, आमीन। Hallelujah, hallelujah,
hallelujah, hallelujah.
सारे बंधन खुल जाए, आत्मा अब छा जाए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
सारे बंधन खुल जाए, आत्मा अब छा जाए।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
एक साथ मिलकर
hallelujah, hallelujah, hallelujah,
आमीन।
hallelujah, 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 hallelujah.
आत्मा अब छा जाए, आत्मा अब छा जाए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
अभिषेक होने दे, आत्मा से भरने दे।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
जोरदार तालियां बजाते हुए hallelujah,
hallelujah, hallelujah,
आत्मा में hallelujah, hallelujah,
hallelujah, hallelujah, hallelujah.
आनंद से हम भर जाएं, शांति से हम भर जाएं।
Hallelujah, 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 hallelujah.
आत्मा से भर जाएं, शांति से हम भर जाएं।
Hallelujah, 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 hallelujah.
एक साथ चंगाई हमको मिल जाए, छुटकारा हमको मिल जाए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
चंगाई दाता जाइए, छुटकारा दाता जाइए।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
जोरदार तालियों के साथ hallelujah,
hallelujah, hallelujah,
आमीन।
hallelujah,
hallelujah,
hallelujah, hallelujah.
यीशु जी आइए मेरे जीवन में अब आइए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
यीशु जी आइए मेरे घर में अब आइए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
ओ यीशु जी आइए परिवार में आइए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
एक साथ hallelujah, आमीन। जय प्रभु यीशु जय जय नाम, शक्तिशाली यीशु नाम।
Hallelujah, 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 hallelujah.
ओ जय प्रभु यीशु जय जय नाम, सबसे अच्छा यीशु नाम।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
एक साथ ताली बजाते हुए
हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया।
जोरदार तालियों के साथ।
Hallelujah, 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 hallelujah.
खुल जाए खुल जाए सारे बंधन खुल जाए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
ओ खुल जाए खुल जाए सारे बंधन खुल जाए।
आनंद के साथ।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
जोरदार ताली बजा के हालेलुया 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 बोलो
हालेलुया, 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 हालेलुया।
खुल जाए खुल जाए स्वर्ग द्वार अब खुल जाए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
उतराए उतराए आत्मा उतराए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
मिल जाए मिल जाए यीशु का दर्शन मिल जाए।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
एक साथ मिलकर गाएं
hallelujah, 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 hallelujah.
तोड़ दे तोड़ दे शैतान के बंधन तोड़ दे।
आमीन।
Hallelujah, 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 hallelujah.
भर जाए भर जाए अब महिमा से हम भर जाए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
भर जाए भर जाए आत्मा से भर जाए।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
जोरदार ताली बजाते
हालेलुया, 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 हालेलुया।
बोलो
हालेलुया, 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 हालेलुया।
रोगी चंगे हो जाए छुटकारा हमको मिल जाए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
रोगियों को चंगा कर बंधनों से मुक्त कर।
Hallelujah, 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 hallelujah.
गाइए गाइए, मुंह खोल के, मुंह खोल के।
दया कर दया कर यीशु अब दया कर।
Hallelujah, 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 hallelujah.
दया कर दया कर यीशु हम पर दया कर।
Hallelujah, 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 hallelujah.
माफ कर माफ कर गुनाह हमारे माफ कर।
Hallelujah, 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 hallelujah.
लहू से हमको धो दे तू, लहू से हमको भर दे तू।
Hallelujah, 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 hallelujah.
तेरी महिमा छाने दे, अद्भुत काम होने दे।
Hallelujah, hallelujah,
जोरदार तालियों के साथ
hallelujah, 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 hallelujah.
बोलो। उतरा उतरा आत्मा उतरा।
Hallelujah, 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 hallelujah.
उतरा उतरा आत्मा उतरा।
Hallelujah, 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 hallelujah.
अधिकार ले, अधिकार ले, मुझ पर तू अब अधिकार ले।
Hallelujah, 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 hallelujah.
आत्मा हम भर जाए, तेरे पावन लहू से धुल जाए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
प्रेम से हम भर जाए, शांति से हम भर जाए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
यीशु का दर्शन मिल जाए, यीशु का दर्शन मिल जाए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
एक साथ बोलो। Hallelujah, hallelujah,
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 hallelujah, hallelujah.
Yeshu ji, Yeshu ji,
Hallelujah, hallelujah,
Yeshu ji, Yeshu ji,
hallelujah, hallelujah,
Yeshu ji, Yeshu ji,
hallelujah, hallelujah.
दया कर, दया कर,
हालेलुया, हालेलुया,
तेरे लहू से शुद्ध कर।
Hallelujah, hallelujah.
आत्मा अब उतरा,
हालेलुया, हालेलुया,
तेरी महिमा होने दे।
Hallelujah, hallelujah,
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 तेरी महिमा होने दे।
Hallelujah, hallelujah.
उतरा उतरा,
हालेलुया, हालेलुया,
मेरे जीवन में तू आ जा।
हालेलुया, हालेलुया,
मेरे घर में तू आजा।
Hallelujah, hallelujah.
तेरी महिमा होने दे।
Hallelujah, hallelujah.
चमत्कार होने दे।
Hallelujah, hallelujah.
यीशु जी, यीशु जी।
Hallelujah, hallelujah.
दया कर, दया कर।
Hallelujah, hallelujah.
भर दे, भर दे।
Hallelujah, hallelujah.
भर दे, भर दे।
Hallelujah, hallelujah.
तोड़ दे, तोड़ दे।
Hallelujah, hallelujah.
सारे बंधन तोड़ दे।
Hallelujah, hallelujah.
तोड़ दे, तोड़ दे। बोलिए बोलिए। सारे बंधन तोड़ दे।
Hallelujah, hallelujah.
चंगा कर, चंगा कर।
Hallelujah, hallelujah.
रोगियों को चंगा कर।
Hallelujah, hallelujah.
छुटकारा, छुटकारा।
Hallelujah, hallelujah.
इस नाम में छुटकारा।
Hallelujah, hallelujah.
छुटकारा, छुटकारा।
Hallelujah, hallelujah.
बंदियों को छुटकारा।
Hallelujah, hallelujah.
छुटकारा, छुटकारा।
Hallelujah, hallelujah.
नशे से छुटकारा।
Hallelujah, hallelujah.
तोड़ दे, तोड़ दे।
Hallelujah, hallelujah.
शैतान का बंधन तोड़ दे।
Hallelujah, hallelujah.
भर दे, भर दे।
Hallelujah, hallelujah.
आत्मा से भर दे।
Hallelujah, hallelujah.
भर दे, भर दे।
Hallelujah, hallelujah.
आत्मा से भर दे।
Hallelujah, hallelujah.
यीशु, यीशु।
Hallelujah, hallelujah.
छूले, छूले।
Hallelujah, hallelujah.
छूले, छूले, छूले।
Hallelujah, hallelujah.
छूले हमको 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 छूले।
Hallelujah,
एक साथ हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। एक साथ, एक साथ हालेलुया। स्तुति करें, स्तुति करें। एक साथ हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। बोलो हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। लीन हो जाओ प्रभु में, प्रभु की स्तुति करें, महिमा करें, आराधना करें, आत्मा से भर जाएं। Hallelujah, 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 hallelujah. बोलते जाइए, स्तुति करते जाइए। Hallelujah, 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 hallelujah. प्रभु का अभिषेक हम पर उतर आए, प्रभु का आत्मा हम पर उतर आए, प्रभु का अभिषेक हम पर उतर आए। बोलते जाइए hallelujah, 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 hallelujah. अपने हाथों को उठा के प्रभु की स्तुति करें। Hallelujah, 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 hallelujah. ऊंची आवाज में प्रभु की स्तुति करें। इस समय महिमा करें, आराधना करें। यीशु का अभिषेक, यीशु का आत्मा इस समय हमें घेरे, हर बंधन टूटे यीशु के नाम पर, आत्मा से हम भर जाएं। Hallelujah, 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 hallelujah. तोड़ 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 यीशु के नाम पर हर बंधन खुल जाए। इसी समय आत्मा का अभिषेक एक एक को मिलने पाए। छू ले यीशु, छू ले यीशु, छू ले यीशु, छू ले यीशु। Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. प्रभु के सानिध्य का अनुभव करें। वो परमेश्वर जो हमसे प्यार करता है, हमारी ज़रूरतों का ख्याल रखता है, वो परमेश्वर जिसने हमें बनाया, जिसने हमारे नाम अपनी हथेली पर लिखे हैं। प्रियजनों, प्रभु ये कहता है कि हे यूदा, जब तू बालक था, तेरी माँ की गोद में मैं तेरी सहायता किया करता था, तेरी देखभाल करता था। अब देख कि मैं तेरे बुढ़ापे तक ऐसा करूंगा, तेरे बाल पक जाने तक मैं ऐसा ही करूंगा। इस वक्त हम परमेश्वर की हुजूरी में, आपका घर परमेश्वर की महिमा की जगह बन जाए, आपके बच्चों के जीवन में उन्नति आए, जो पढ़ाई लिखाई करते हैं, बिजनेस करते हैं, यीशु की आत्मा आप लोगों पर अधिकार ले। आप संसार के आत्मा से संचालित ना हो, बल्कि परमेश्वर की आत्मा से संचालित हो जाएं। प्रभु ये कहता है कि संसार में रहकर तुम संसार के जैसे मत बनो, क्योंकि ये संसार झूठा है। ये संसार झूठा है प्यारे भाइयों और बहनों। जो सांसारिक आत्मा से संचालित हैं वो ईश्वर के नहीं हैं, परंतु जो ईश्वर की आत्मा से संचालित हैं, सच्चे आराधक हैं, परमेश्वर उन्हें प्रेम करता है। इसलिए उसने कहा कि सबके सब जो मेरा नाम लेकर मुझे पुकारते हैं, प्रभु प्रभु कहते हैं, उनमें से सबके सब स्वर्ग राज्य में प्रवेश नहीं करेंगे। जो संकरे मार्ग से होकर चलता है वही स्वर्ग राज्य में अनंत जीवन पाएगा। इसलिए प्रियजनों, ये अनुग्रह का समय है। This is a time of your anointing, this is a time of your healing, this is a time for you to learn the word of God. यीशु के वचन को सीखना, सुनना और समझना, संहिता के वचन की शिक्षा को ग्रहण करना, और तुम और तुम्हारा घराना, प्रभु कहता, उद्धार पाएगा। हालेलुया।
हालेलुया।
हे प्रभु यीशु, आज का वचन मेरे उद्धार के लिए है, मेरे परिवार के लिए है, मेरे बच्चों की उन्नति के लिए है।
हे प्रभु यीशु, आज का वचन मेरे उद्धार के लिए, मेरे परिवार के लिए, मेरे बच्चों की उन्नति के लिए।
हालेलुया।
हालेलुया।
आपने कहा है कि तुम अपने घर में, अपने जीवन में, संहिता की शिक्षा कर
आपने कहा है कि तुम अपने घर में, अपने जीवन में संहिता की शिक्षा पर
मनन चिंतन करते रहो, इसे अपने पुत्र और पौत्रों को बताओ।
मनन चिंतन करते रहो। इसे अपने पुत्र और पौत्रों को बताओ।
हालेलुया।
हालेलुया।
प्रभु कहता है, मेरे वचन आत्मा और जीवन है।
प्रभु कहता है, मेरे वचन आत्मा और जीवन है।
हालेलुया।
हालेलुया।
हे प्रभु यीशु, आज के वचन के द्वारा मेरे परिवार में उद्धार आ जाए, शांति आ जाए, चंगाई आ जाए, बंधन टूट जाए।
हे प्रभु यीशु, आज के वचन के द्वारा मेरे परिवार में उद्धार आ जाए, शांति आ जाए, चंगाई आ जाए, बंधन टूट जाए।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, Hallelujah.
प्यारे भाई और बहनों, उन बातों के लिए हम माफ़ी मांगे जाने अनजाने में जो हमारे जीवन से हो गए, क्योंकि बाइबल हमें बताती है, रोमियो के पत्र में संत पौलुस लिखता है कि सबने पाप किया है, सब ईश्वर की महिमा से वंचित हैं। संसार की हकीकत यह है, मेरी और आपकी हकीकत यह है कि इंसान पाप करता है और पुण्य भी करता है, अच्छा करता है और बुरा भी करता है, सत्य बोलता है और झूठ भी बोलता है। इसलिए प्यारे भाइयों और बहनों, बाइबल हमें बताती है, बाइबल हमें सिखाती है कि कोई भी मनुष्य ये नहीं कह सकता कि वो सच्चा है, क्योंकि सब ने पाप किया है, सब ईश्वर की महिमा से वंचित हैं। ये अनुग्रह का समय है अपने परिवार के साथ मिलकर आज की कमजोरियों के लिए क्षमा की याचना करना। और प्रभु आपसे कह रहे हैं कि मेरे बेटे, मेरी बेटी, मेरी कृपा तेरे लिए पर्याप्त है, मेरी कृपा तेरे लिए पर्याप्त है, मेरी कृपा तेरे लिए पर्याप्त है। कोई है जो आज बहुत निराश है? हो सकता है आपके जीवन में आपकी मर्जी के मुताबिक कुछ काम नहीं हुए हैं। प्रभु ये कहता, निराश मत हो, मैं तेरा परमेश्वर हूँ, मैं तेरी चिंता करता हूँ, मैंने तेरे लिए योजना बनाई है और जब सही समय आ जाएगा तो मैं उसे पूरा कर दूंगा। तू निराश मत हो, चिंता मत कर, बस तू ढारस रख, अपनी बुद्धि पे निर्भर मत रह, परंतु अपनी सोच और अपना मन मेरी ओर लगा। देख, मैं तेरे साथ रहता हूं, मैं तुझे दृढ़ करता हूं। याद कर कि मैंने इजरायलियों के जीवन में कितने चमत्कार किए, अपूर्व चमत्कार किए।
मिस्र की गुलामी से छुड़ाया, चट्टान से पानी निकाला, बादल के खंभे के रूप में उनके आगे चला, आकाश से मन्ना बरसाया और उनकी भूख मिटाई। प्रभु से कहते जाना, हे प्रभु मुझ पर दया कर, हे प्रभु मुझ पर दया कर, मैं तेरे चरणों में आया हूँ, मुझे शांति प्रदान कर। मेरे गुनाहों के लिए और मेरी बदकारियों के लिए मैं क्षमा की याचना करता हूँ। प्रभु मुझे क्षमा कर, प्रभु मुझे क्षमा कर।
करुणा कर हे प्रभुवर, हम पर करुणा कर दे।
करुणा कर हे प्रभुवर, हम पर करुणा कर दे।
करुणा कर हे प्रभुवर, हम पर करुणा कर दे।
करुणा कर हे प्रभुवर, हम पर करुणा कर दे।
हम हैं पापी और अज्ञानी,
हम हैं पापी और अज्ञानी,
हम हैं पापी और अज्ञानी,
हम हैं पापी और अज्ञानी।
एक साथ। करुणा कर हे प्रभुवर, हम पर करुणा कर दे। करुणा कर हे
प्रभुवर, हम पर करुणा कर दे। गर्भपात की दुष्ट आत्मा के लिए, जिसने इंसानों का जीवन खराब कर दिया, दूषित कर दिया। कई लोगों ने जाने अनजाने में गर्भपात के द्वारा हत्या का पाप किया है, प्रभु से क्षमा की याचना करना। कई लोगों ने दूसरों को नीचे गिराने की कोशिश की। घमंड की दुष्ट आत्मा जीवन में काम करती है, क्रोध की दुष्ट आत्मा, ईर्ष्या की दुष्ट आत्मा, गंदे रिश्तों की, अश्लीलता की दुष्ट आत्मा जो जीवन में काम करती है, उसके लिए प्रभु से क्षमा की याचना करते जाना, क्योंकि प्रभु पवित्रता चाहता है। प्रभु कहता है तुम अपने आप को पवित्र करो और कल मैं तुम्हारी आंखों के सामने चमत्कार करूंगा। तुम अपने आप को पवित्र करो और कल मैं तुम्हारी आंखों के सामने चमत्कार करूंगा। इसलिए प्रियजनों, क्षमा की याचना करना और प्रभु से माफी मांगते जाना।
तेरी आज्ञा मैंने न मानी,
तेरी आज्ञा मैंने न मानी,
तेरी आज्ञा मैंने न मानी,
तेरी आज्ञा मैंने न मानी।
करुणा कर, करुणा कर हे प्रभुवर, हम पर करुणा कर दे, करुणा कर हे प्रभुवर, हम पर करुणा कर दे।
जी हाँ प्यारे भाइयों और बहनों, प्रभु कहता है जो अपने भाई से प्रेम नहीं करता वो हत्यारे के बराबर है। जो अपने भाई से प्रेम नहीं करता वो हत्यारे के बराबर है। प्रभु कहता है मैं तलाक से घृणा करता हूं। मलाकी के ग्रंथ में अध्याय दो से आगे हम पढ़ते हैं कि मुझे तलाक से घृणा है। प्रभु ये कहता है कि मैं इन बातों से नफरत करता हूं, घमंड भरी आंखें, बुराई की ओर बढ़ने वाला पैर, झूठी निंदा करने वाली जीभ। प्रभु को ये बातें पसंद नहीं हैं। हमारे जीवन से यदि ये हुई हैं तो क्षमा की याचना करते जाएं और प्रभु आपको ब्लेस करेगा। आज ही, आज की रात्रि आपके जीवन में चमत्कार होंगे, क्योंकि बाइबल कहती है प्रायश्चित और स्वीकृति में तेरा कल्याण है। नवयुवक युवतियां नवयुवक युवतियां प्रभु से क्षमा मांगे अपनी बदकारियों के लिए और अनेक अश्लील बातों के लिए जो वो देखते हैं, जो वो करते हैं, प्रभु से क्षमा की याचना करते जाएं, क्योंकि ये सारी चीजें बुराई की जितनी भी जड़ें हैं, दुष्ट आत्माएं हैं, ये सब शैतान के द्वारा संचालित हैं, उसकी आत्मा से संचालित हैं। इसलिए मसीहों को निहायत ही जरूरी है कि परमेश्वर की हजूरी में बैठकर माफी मांगें, क्योंकि प्रभु आपको प्रेम करता है। आप चुनी हुई प्रजा हैं, वो आपसे प्रेम करता है।
हम हैं पापी और अज्ञानी,
हम हैं पापी और अज्ञानी,
हम हैं पापी और अज्ञानी,
हम हैं पापी और अज्ञानी।
करुणा कर, करुणा कर हे प्रभुवर, हम पर करुणा। अपने हाथों को उठा के करुणा कर हे प्रभुवर, हम पर करुणा कर दे, हम पर करुणा कर दे, हम पर करुणा कर दे।
कुछ क्षणों के लिए मौन हो जाएं। आप अपने घर में अपनी वेदी के सामने बैठे हैं, जहां प्रभु की उपस्थिति इस वक्त आपके बीच में है। उसका वादा है, जहां पर दो या तीन मेरे नाम से एकत्र होते हैं, मैं उनके बीच में हाजिर रहता हूं। स्तोत्रकार कहता है, प्रभु के मंदिर की सीढ़ी पर एक बिन एक दिन बिताना अन्यत्र हजार दिन बिताने से अच्छा है। दिन के और रात के चौबीस घंटों में ये दो घंटे प्रभु की हुजूरी में बैठ जाना, और प्रभु आपके जीवन में आपका कल्याण करेगा, क्योंकि वो चाहता है कि आपका कल्याण हो। प्रभु के दर्शनों की अभिलाषा करते रहना और वो आपको संभाले रहेगा। <clears throat> साम नंबर तिरसठ, स्तोत्र संख्या तिरसठ, मेरे पीछे दोहराइएगा। ईश्वर तू ही मेरा ईश्वर है,
ईश्वर तू ही मेरा ईश्वर है,
मैं तुझे ढूंढता रहता हूँ,
मैं तुझे ढूंढता रहता हूँ।
मेरी आत्मा तेरे लिए प्यासी है,
मेरी आत्मा तेरे लिए प्यासी है,
जल के लिए सूखी संतप्त भूमि की तरह,
जल के लिए सूखी संतप्त भूमि की तरह।
मैं तेरे दर्शनों के लिए तरसता हूँ,
मैं तेरे दर्शनों के लिए तरसता हूँ।
मैंने तेरे मंदिर में तेरे दर्शन किए,
मैंने तेरे मंदिर में तेरे दर्शन किए,
मैंने तेरा सामर्थ और तेरी महिमा देखी है,
मैंने तेरा सामर्थ्य और तेरी महिमा देखी है।
तेरी सत्य प्रतिज्ञता प्राणों से भी अधिक प्यारी है,
तेरी सत्य प्रतिज्ञता प्राणों से भी अधिक प्यारी है।
मेरा कंठ तेरी स्तुति करता था,
मेरा कंठ तेरी स्तुति करता था।
मैं जीवन भर तुझे धन्य कहूंगा,
मैं जीवन भर तुझे धन्य कहूंगा।
मैं तुझसे करबद्ध प्रार्थना करता रहूंगा,
मैं तुझसे करबद्ध प्रार्थना करता रहूंगा।
मेरी आत्मा मानो उत्तम व्यंजनों से तृप्त होगी,
मेरी आत्मा मानो उत्तम व्यंजनों से तृप्त होगी।
मैं उल्लसित होकर तेरी स्तुति करूंगा,
मैं उल्लसित होकर तेरी स्तुति करूंगा।
मैं अपनी शैया पर भी तुझे याद करता हूँ,
मैं अपनी शैया पर भी तुझे याद करता हूँ।
मैं रात भर तेरा मनन करता हूँ,
मैं रात भर तेरा मनन करता हूँ।
तू सदा मेरा सहारा रहा है,
तू सदा मेरा सहारा रहा है।
मैं तेरे पंखों की छाया में सुखी हूँ,
मैं तेरे पंखों की छाया में सुखी हूँ।
मेरी आत्मा तुझ में आसक्त रहती है,
मेरी आत्मा तुझ में आसक्त रहती है।
तेरा दाहिना हाथ मुझे संभालता रहता है,
तेरा दाहिना हाथ मुझे संभालता रहता है।
जो मेरे प्राणों के गाहक हैं उनका विनाश हो,
जो मेरे प्राणों के गाहक हैं उनका विनाश हो।
वे अधोलोक जाएं,
वे अधोलोक जाएं,
वे तलवार के घाट उतारे जाएं,
वे तलवार के घाट उतारे जाएं,
वे गीदड़ों का आहार बने।
वे गीदड़ों का आहार बने।
राजा प्रभु के कारण आनंदित होंगे,
राजा प्रभु के कारण आनंदित होंगे।
जो ईश्वर की शपथ खाता है
जो ईश्वर की शपथ खाता है
वह अपने को धन्य समझेगा,
वह अपने को धन्य समझेगा,
जबकि मिथ्यावादियों का मुख
जबकि मिथ्यावादियों का मुख
बंद रहेगा।
बंद रहेगा।
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 Hallelujah,
हे सर्वशक्तिमान शाश्वत दयालु पिता ईश्वर, आज का जो वचन प्रभु आप अपने बच्चों से बोलना चाहते हैं, आत्मा के सामर्थ्य से हमें भर कि उस वचन को हम सुन सकें और उसे आत्मसात कर सकें। आज के पाक कलाम पर तेरी आशीष हो। तू अपने दास के द्वारा जो भी वचन बोले, इनके हृदयों को शुद्ध करे, पवित्र करे। हे प्रभु, ये दुधारी तलवार के जैसा है, आज बहुत सारे हृदयों को प्रभु ये पवित्र करे। हालेलुया।
हालेलुया।
हे पवित्र आत्मा, हम पर अधिकार लीजिए, हमारी सोच विचार पर, हमारे मन पर, हमारे हृदय पर अधिकार लीजिए, हमें सामर्थ्य दीजिए जिससे कि हम लोग इस वचन को ग्रहण कर सकें।
हे पवित्र आत्मा, हम पर अधिकार लीजिए, हम हमारी सोच विचार पर, हमारे मन पर, हमारे हृदय पर अधिकार लीजिए, हमें सामर्थ्य दीजिए जिससे कि हम लोग इस वचन को ग्रहण कर सकें।
आमीन।
आमीन।
आइए पावन आत्मा, मेरे परिवार में, मेरे जीवन में।
आइए पावन आत्मा, मेरे परिवार में, मेरे जीवन में।
Hallelujah, Hallelujah.
hallelujah. रूहे पाक हम पे आ, आ ठहर जा। रूहे पाक हम पे आ, आ ठहर जा। रूहे पाक हम पे आ, आ ठहर जा। गाएं रूहे
रूहे पाक हम पे आ,
आ ठहर जा।
ठहर जा।
रूहे पाक हम पे आ, आ ठहर जा,
रूहे पाक हम पे आ,
हम पे आ, आ ठहर जा,
आ ठहर जा।
रूहे पाक हम पे आ, आ ठहर जा,
रूहे पाक हम पे आ,
हम पे आ, धन्यवाद पवित्र आत्मा, धन्यवाद।
ठहर जा।
बदलूं मैं और तड़पूं मैं, बदलूं मैं और तड़पूं मैं, बदलूं मैं और तड़पूं मैं, बदलूं मैं
और तड़पूं मैं,
बदलूं मैं और तड़पूं मैं, बदलूं मैं
और तड़पूं मैं।
जीऊं यीशु के लिए, जीऊं यीशु के लिए, जीऊं यीशु के लिए, जीऊं यीशु के लिए। रूहे पाक चलना सिखा, आ ठहर जा,
रूहे पाक चलना सिखा,
चलना सिखा, आ ठहर जा,
आ ठहर जा।
रूहे पाक चलना सिखा, आ ठहर जा, रूहे पाक चलना सिखा,
चलना सिखा, आ ठहर जा।
आ ठहर जा, जीवन बदले तन मन बदले,
जीवन बदले तन मन बदले,
जीवन बदले तन मन बदले,
जीवन बदले तन मन बदले।
ओ बदले सुर संगीत, बदले सुर संगीत, बदले सुर संगीत, बदले सुर संगीत। रूहे पाक, रूहे पाक हम पे आ, हम पे आ, आ ठहर जा, आ ठहर जा। अपने हाथों को उठा के रूहे पाक हम पे आ, आ ठहर जा। सब लोग आइए, रूहे पाक हम पे आ, आ ठहर जा। मिलकर गाएं, रूहे पाक हम पे आ, आ ठहर जा। आजा रूहे पाक, रूहे पाक हम पे आ, आ ठहर जा, आ ठहर जा, आ ठहर जा।
हालेलुया।
हालेलुया।
हे प्रभु यीशु, बोल तेरा दास सुन रहा है।
हे प्रभु यीशु, बोल बोल तेरा दास सुन रहा है।
हालेलुया। हे प्रभु यीशु, आज के वचन के द्वारा मेरे जीवन में, मेरे परिवार में उद्धार आए, शांति आए, चंगाई आ जाए।
हालेलुया। हे प्रभु यीशु, आज के वचन के द्वारा मेरे जीवन में, मेरे परिवार में उद्धार आए, शांति आ जाए, चंगाई आ जाए।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, Hallelujah.
प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, प्रभु का जीवंत वचनों को सुनने के लिए मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। बहुत ही सुंदर वचन आज के दिन में हम सभी सुनने वाले हैं। अक्सर लोग अपनी ज़रूरतों को लेकर प्रभु के पास जाते हैं, विनती करते हैं, प्रार्थना करते हैं, अलग अलग प्रकार से प्रभु से याचना करते हैं। और बहुत बार लोगों का यह अनुभव है, प्रभु ने हमारी प्रार्थना नहीं सुनी, हमारी तकलीफ दूर नहीं हुई, हमारी बीमारी दूर नहीं हुई, हम आज भी परेशान हैं। और ऐसे अनुभव बहुत सारे लोग बांटते हैं। तो आज के दिन में हम लोग इस बात को सीखने वाले हैं, अगर हमारी पुकार प्रभु के कानों तक पहुंचनी है तो हमें कैसे प्रार्थना करनी है और उसके बाद हमें क्या क्या करना है। इन सारी बातों को हम आज के दिन में सुनेंगे, समझेंगे और उसके अनुसार हम प्रार्थना करेंगे। हो सकता है आज के दिन में बहुत सारे लोगों ने विशेष रूप से याचना की होगी, अपने दुख तकलीफ को लेकर, अपने परेशानियों को लेकर प्रभु की दया मांगी होगी। तो यह वचन मैं समझता हूं आप सभी लोगों के लिए फायदेमंद सिद्ध होगा, क्योंकि प्रभु का वचन जीवंत है, सशक्त है, दुधारी तलवार से तेज है। इस वचन को हम लोग ग्रहण करेंगे, सुनेंगे, विश्वास करेंगे, उसके अनुसार कार्य करेंगे, निश्चित रूप से हम सबों के जीवन में प्रभु की आशीष आएगी। इसलिए मैं आज के दिन में दस कोढ़ियों का दृष्टांत लेकर मैं आप सबों के साथ मनन चिंतन करना चाहता हूं। आखिर ये दस कोढ़ी कोढ़ की बीमारी से ग्रसित थे, ये कैसे ठीक हुए? प्रभु यीशु के जमाने में कोढ़ की बीमारी बहुत ही भयानक बीमारी मानी जाती थी और लोग इस बीमारी के साथ अटैच करते थे पाप। कोढ़ की बीमारी लगी मतलब इसने पाप किया, तब जाके पाप की सजा, ऐसी एक धारणा थी। तो ऐसी बीमारी से वो कैसे उन्होंने छुटकारा पाया, इस बात को हम लोग आज के दिन में समझेंगे। सबसे पहले मैं आप सभी के सामने दस कोढ़ियों का उस दृष्टांत को पढ़ के सुनाना चाहता हूं। लूकस के द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय सत्रह पद संख्या ग्यारह से उन्नीस तक यहां पर लिखा है, ईसा यरूशलेम की यात्रा करते हुए समारिया और गलीलिया के सीमा क्षेत्रों से होकर जा रहे थे। किसी गांव में प्रवेश करने पर उन्हें दस कोढ़ी मिले, जो दूर खड़े हो गए और ऊंचे स्वर से बोले, ईसा गुरुवर, हम पर दया कीजिए। ईसा ने उन्हें देखकर कहा, जाओ और अपने को याजकों को दिखलाओ। और ऐसा हुआ कि वे रास्ते में ही निरोग हो गए। तब उनमें से एक यह देखकर कि वह निरोग हो गया है, ऊंचे स्वर से ईश्वर की स्तुति करते हुए लौटा। वह ईसा को धन्यवाद देते हुए उनके चरणों पर मुंह के बल गिर पड़ा और वह समारी था। ईसा ने कहा, क्या दसों निरोग नहीं हुए? तो बाकी नौ कहां हैं? क्या इस परदेशी को छोड़ और कोई नहीं मिला जो लौटकर ईश्वर की स्तुति करें? तब उन्होंने उससे कहा, उठो, जाओ, तुम्हारे विश्वास ने तुम्हारा उद्धार किया है। प्यारे भाइयों बहनों, हम लोगों ने इस प्रसंग को सुना, दस कोढ़ियों का दृष्टांत।
यहां पर लिखा है, यरूशलेम की यात्रा करते हुए प्रभु समारिया और गलीलिया के सीमा क्षेत्रों से होकर जा रहे थे। अब किसी गांव में प्रवेश करने पर उन्हें दस कोढ़ी मिले। एक जगह पर ये दस लोग इकट्ठे थे, क्योंकि उस जमाने में ये प्रथा थी, एक नियम था, जिसको कोढ़ की बीमारी लगती थी उसको अपना घर से बाहर जाना था, समाज से बाहर जाना था। एक ऐसी जगह उनके लिए निर्धारित थी, ऐसी जगह पर उनको एक साथ रहना था। किसी लोगों से वो संपर्क नहीं कर सकते थे, किसी से मिल नहीं सकते थे। और उसके बाद वो बीमारी से अगर ठीक हुए तो उसको प्रमाणित करना पड़ता था। जब याजक इस बात को प्रमाणित करता था तभी जाके वो अपने घर लौट सकते थे। और लोग ऐसे लोगों को घृणित दृष्टि से देखते थे, क्योंकि कोढ़ पाप के साथ अटैच किया गया था। जिस किसी को भी कोढ़ की बीमारी लगती थी, लोग सोचते थे बहुत बड़ा पापी है, पाप का दंड सजा वो भोगता है। ऐसी धारणा, ऐसे सोच, ऐसे विचार थे। यानी कि ये दस लोग जब एक जगह पर इकट्ठा थे, उनका कोई मान सम्मान नहीं था, उनकी कोई इज्जत नहीं थी। और इस प्रकार से वो हर प्रकार से, हर एंगल से उत्पीड़ित थे। Psychologically, physically, mentally and spiritually, ये हर मामले में डाउन थे। समाज में जा नहीं सकते थे, परिवार में रह नहीं सकते थे। और इस प्रकार से इनकी दशा इतनी खराब थी। अब जब एक दिन जब ईसा किसी गांव में जब प्रवेश किए, जब इनको पता चला ईसा आए हैं, तो वो दूर खड़े हुए, क्योंकि नियम वो जानते थे, नजदीक नहीं आ सकते थे, प्रभु के पास नहीं आ सकते थे। दूर खड़े हुए और उन्होंने क्या कहा, दूर खड़े होके ऊंचे स्वर से दूर खड़े हो गए और ऊंचे स्वर से बोले, क्या बोले? ईसा गुरुवर हम पर दया कीजिए। ऊंचे स्वर से उन्होंने ईसा को पुकारा, ईसा गुरुवर हम पर दया कीजिए। दूर खड़े होके यीशु को उन्होंने पुकारा।
पुकारते हुए कहा, सिर्फ दया की भीख मांगी। उन्होंने यह नहीं कहा हम कोढ़ की बीमारी से ग्रसित हैं, हमें ठीक कर दीजिए, नहीं कहा। हम अपने घर परिवार से दूर हैं, हम घर परिवार वापस जाने लायक हो जाएं, ये नहीं कहा। हम बहुत ही परेशान हैं यहां पर रहते हुए, हमें इनसे छुटकारा दीजिए, नहीं कहा। उनकी छोटी सी प्रार्थना रही। छोटी सी प्रार्थना क्या थी? दया की भीख मांगी उस ईश्वर से, ईसा गुरुवर हम पर दया कीजिए। सामूहिक प्रार्थना, एक साथ उन्होंने आवाज लगाई प्रभु को, प्रभु ईसा हम पर दया कीजिए। दया की भीख मांगी गई। और इस प्रार्थना में विश्वास था, इस प्रार्थना में दर्द था, इस प्रार्थना में हर प्रकार की एक उम्मीद थी। जब उन्होंने ईसा को पुकारा, ईसा गुरुवर हम पर दया कीजिए, उसमें उम्मीद थी, विश्वास था। और विश्वास से की हुई प्रार्थना प्रभु के कानों तक पहुंच जाती है। यीशु के कानों में उनकी प्रार्थना पहुंच जाती है। हम सबों को यहां पर यह बात, इस बात पर ध्यान देने की जरूरत है। अगर मेरी प्रार्थना प्रभु के कानों तक नहीं पहुंचती तो क्यों नहीं पहुंचती? हम लोग पढ़ते हैं नबी ईसायाह का ग्रंथ अध्याय उनसठ उनसठ पद संख्या एक और दो में यहां पर लिखा है, प्रभु का हाथ बचाने में समर्थ है, प्रभु का हाथ बचाने में समर्थ है, प्रभु का कान बहरा नहीं हुआ है, वह सुन सकता है। किंतु तुम्हारे अधर्म ने तुमको ईश्वर से दूर कर दिया है, तुम्हारे पापों ने ईश्वर को तुमसे विमुख कर दिया है, इसलिए वह तुम्हारी नहीं सुनता। हमें इस बात को इस बात पर ध्यान देने की जरूरत है। अगर हमारी पुकार प्रभु के कानों तक नहीं पहुंचती, क्यों नहीं पहुंचती? यहां पर उत्तर दिया गया है, हमारे पापों के वजह से, मेरे पापों के वजह से मेरे अधर्म के वजह से मेरी पुकार प्रभु के कानों तक नहीं पहुंचती। हालांकि प्रभु का हाथ बचाने में समर्थ है, वो सामर्थ्यवान हाथ है, उसका कान बहरा नहीं हुआ है, वो सुन सकता है। अगर मेरी पुकार प्रभु के कानों तक नहीं पहुंचती, इसका मतलब यह है मेरे जीवन में पाप है। यानी कि प्रार्थना करने से पहले हमें पापों के लिए पश्चाताप करना होगा, पाप स्वीकार करना होगा, हमारा रिश्ता प्रभु के साथ जोड़ना होगा। हमारा रिश्ता प्रभु के साथ जब तक नहीं जुड़ेगा तब तक बातचीत नहीं हो सकती। मोबाइल के युग में हम सभी जीते हैं। बहुत बार हम लोग जब किसी को फोन करते हैं, अगर वो व्यक्ति नेटवर्क के दायरे में नहीं है तो बातचीत नहीं हो पाती। जब नेटवर्क में जुड़ जाएगा, हमारे कॉल लग जाएगी, तब बातचीत होगी। उसी प्रकार से ईश्वर के साथ भी यही है। अगर मेरे जीवन में पाप है तो कनेक्शन नहीं जुड़ सकता। पाप के लिए पश्चाताप के साथ ही, पाप स्वीकार के साथ ही वह कनेक्शन जुड़ सकता है। इसलिए जब जब हम प्रार्थना करते हैं इस बात पर ध्यान दें। हो सकता हम लोग कई बार ध्यान नहीं देते, हम बस अपना निवेदनों को लेकर जाते हैं। इस बात पर, इस दिशा में हम ध्यान नहीं देते कि क्या मेरा रिश्ता प्रभु के साथ जुड़ा है या नहीं जुड़ा है। पाप के वजह से रिश्ता कट जाता है, तो उस रिश्ते को जोड़ने के लिए पश्चाताप करना जरूरी है। जब पश्चाताप होगा, पाप स्वीकार होगा, वो रिश्ता जुड़ जाएगा, तब जाके प्रार्थना प्रभु के कानों तक पहुंचेगी। अब इन लोगों ने प्रभु को विश्वास से पुकारा। जब वहां पर इकट्ठे थे एक जगह दस लोग, संभवतः उन्होंने अपने ही अंदाज से उस वक्त उन्होंने पश्चाताप किया होगा, अपनी गलती कबूल की, प्रायश्चित किया अपने पापों के लिए उन्होंने, और उसके बाद यीशु को पुकारा विश्वास से, उम्मीद से कि यीशु को पुकारने से हमारी ये तकलीफ दूर हो जाएगी, हमारी ये दुर्दशा सुधर जाएगी, सही हो जाएगी। विश्वास से, उम्मीद से उन्होंने उस नाम को लिया जो नाम आकाश, धरती और अधलोक में सर्वश्रेष्ठ है। ईसा का नाम आकाश, धरती और अधलोक अधलोक में सर्वश्रेष्ठ है। उस नाम को लेकर उन्होंने पुकारा, ईसा गुरुवर हम पर दया कीजिए।
धरती और आसमान में जिसका अधिकार है, उस प्रभु को उन्होंने आवाज लगाई और पुकारा, और प्रभु उनकी प्रार्थना सुनता है। Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
महत्वपूर्ण बात यह है भाइयों बहनों, अगर मेरी पुकार प्रभु के कानों तक पहुंचनी है तो मुझे प्रभु के साथ रिश्ता जोड़े रखना होगा। जैसे मैंने कहा, पाप की वजह से रिश्ता कट जाता है। प्रभु का वचन हमें बताता है नबी ईसा के ग्रंथ के माध्यम से, उसका हाथ समर्थ है, कान बहरा नहीं हुआ है, सुन सकता है, हमारी मदद कर सकता है, सहायता कर सकता है, आशीष दे सकता है, तब जब मेरा रिश्ता जुड़ा हुआ होगा। अगर मेरा रिश्ता नहीं जुड़ा है, मैं चाहे जितना मर्जी चिल्लाऊं, जितना मर्जी प्रभु को पुकारूं, कुछ नहीं हो सकता। इसलिए सबसे पहली बात हमें ध्यान देने की यह है कि मेरा रिश्ता प्रभु के साथ जुड़ा रहे, तब मैं प्रभु को आवाज दूं, प्रभु को पुकारूं, मेरी पुकार प्रभु के कानों तक पहुंचती है। Hallelujah, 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 hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah,
अब जब इन्होंने पुकारा, ईसा गुरुवर हम पर दया कीजिए, प्रभु के कानों तक इनकी प्रार्थना पहुंच गई। इन्होंने प्रार्थना किया, इन्होंने प्रार्थना की। बहुत बार लोग क्या करते हैं, फादर जी प्रार्थना कीजिए हमारे लिए, क्या हो गया? हाँ घर में तकलीफ है। क्या हुआ? बीमार हैं। खुद प्रार्थना नहीं करेंगे, फादर को ड्यूटी में लगाएंगे प्रार्थना करने के लिए, खुद प्रार्थना नहीं करेंगे, खुद चर्च नहीं आएंगे, खुद संस्कारों को संस्कारों में भाग नहीं लेंगे, खुद पश्चाताप नहीं करेंगे, पाप स्वीकार नहीं करेंगे, और बता देंगे हमारे लिए प्रार्थना करना। सबसे पहले इस बात पर हम ध्यान दें, मेरा रिश्ता कैसा है प्रभु के साथ। मेरा रिश्ता प्रभु के साथ जुड़े होने से ही प्रभु के कानून तक मेरी पुकार पहुंच सकती है। अब इन्होंने जब प्रभु को पुकारा, प्रभु ने उनकी प्रार्थना सुनी, उनकी प्रार्थना सुनी। उन्होंने लंबी लंबी प्रार्थना नहीं की, उन्होंने विश्वास की विनती वहां पर नहीं की, छोटी प्रार्थना, दिल की गहराई से निकली हुई सच्चाई की प्रार्थना, दर्द भरी प्रार्थना प्रभु के दिल को छू जाती है। प्रार्थना हम कितना करते हैं वो महत्वपूर्ण नहीं है, कितनी अच्छी तरह से प्रार्थना करते हैं वो महत्वपूर्ण है। आत्मा और सच्चाई से, दिल की गहराई से निकली हुई पुकार प्रभु के कानों तक पहुंच जाती है।
हमेशा प्रार्थना में हम इस बात पर ध्यान दें कि मेरी पुकार क्या मेरे पूरे दिल से, आत्मा से निकलती है। इस बात पर ध्यान देने की जरूरत है। वो प्रार्थना सच्चाई की प्रार्थना है, ईमानदारी की प्रार्थना है, वो पावरफुल प्रार्थना है, शक्तिशाली प्रार्थना है। और ये प्रार्थना प्रभु के कानों तक पहुंची। अब आगे देखिए, जैसे ही ये प्रार्थना उन्होंने की प्रभु से, छोटी प्रार्थना जरूर थी, ईसा गुरुवर हम पर दया कीजिए। बहुत ही छोटी प्रार्थना, बहुत ही ईमानदारी की प्रार्थना थी, विश्वास की प्रार्थना थी, दर्द भरी प्रार्थना थी, उम्मीद से की हुई प्रार्थना थी। प्रभु ने सुनी। जैसे प्रभु ने सुनी, ईसा ने उन्हें देखकर कहा, जैसे इन्होंने पुकारा, ईसा ने उनको देखा, प्रभु की दृष्टि पड़ी उन लोगों पर, प्रभु ने उनको देखा और उसके बाद क्या कहा? देखकर कहा, जाओ अपने को याजकों को दिखलाओ। क्या कहा? जाओ अपने को याजकों को दिखलाओ। ये लोग सवाल कर सकते थे, प्रभु क्या दिखाएं, कोढ़ की बीमारी से ग्रसित हैं प्रभु, हम ठीक हुए तभी ठीक होंगे तभी तो दिखाएं, हम ठीक हुए नहीं क्या दिखाएं। उन्होंने सवाल नहीं किया वहां पर। क्यों सवाल नहीं किया? क्योंकि जो प्रभु ने वचन सुनाया वो वचन उन्होंने सुना। क्या वचन सुनाया प्रभु ने? जाओ अपने को याजकों को दिखलाओ। ये प्रभु ने वचन सुनाया और इन दस कोढ़ियों ने प्रभु का वचन सुना। चंगाई प्राप्त करने के लिए हमें प्रभु का वचन सुनना जरूरी है। बहुत बार क्या होता है, प्रार्थना में लोग जाते हैं, साधना में लोग जाते हैं और इस उम्मीद से बैठते हैं मेरी ये दर्द ठीक हो जाए, कमर के दर्द या सिर के दर्द हो या रीढ़ की हड्डी में दर्द है, घुटने में दर्द है, ठीक हो जाए। प्रार्थना नहीं करेंगे। जब स्तुति आराधना होती है मुंह नहीं खोलेंगे। जब हाथ ऊपर उठाने की बारी होती है हाथ बांध के रखेंगे। इंतजार किस बात का? मैं चंगा हो जाऊं तब मैं बोलूं, तब मैं मेरा मुंह खुलेगा। नहीं, वचन सुनना जरूरी है। इन्होंने क्या किया? ना केवल उन्होंने प्रार्थना की, ईसा गुरुवर हम पर दया कीजिए, इन्होंने ईश्वर का वचन सुना, जाओ अपने को याजकों को दिखलाओ। वो वचन था उनके लिए। प्रभु ने वचन सुनाया, इन्होंने वचन सुना। केवल सुनना पर्याप्त नहीं है। मत्ती का सुसमाचार अध्याय सात पद संख्या चौबीस में हम पढ़ते हैं, जहां लिखा है, जो वचन सुनता और उसके अनुसार चलता वह मनुष्य समझदार है। जो वचन सुनता है उसके अनुसार नहीं चलता वो मूर्ख है, और मूर्ख लोगों को स्वर्ग का द्वार नहीं खुलता। प्रभु ने वहां पर सुंदर उदाहरण देते हुए कहा, जो मेरी ये बातें सुनता है और उसके अनुसार चलता है वह समझदार मनुष्य के सदृश है जिसने चट्टान पर अपना घर बनवाया। जो मेरी ये बातें सुनता है किंतु उसके अनुसार नहीं चलता वह उस मूर्ख के सदृश है जिसने बालू पर अपना घर बनवाया। और उसका नतीजा प्रभु ने सामने रखा, जिसने चट्टान पर अपना घर बनवाया वो टिका रहा, आंधी तूफान बाढ़ में टिका रहा। जिसने बालू पर अपना घर बनवाया गिर गया, नुकसान हुआ, सर्वनाश हुआ। उसी प्रकार से केवल वचन सुनना काफी नहीं है, वचन पर विश्वास करना, वचन के अनुसार चलना बहुत ही जरूरी है। Hallelujah, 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 यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद, यीशु को धन्यवाद,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. यीशु की स्तुति हो। यीशु को धन्यवाद, यीशु को धन्यवाद।
अब जब प्रभु ने वचन सुनाया, जाओ अपने को याजकों को दिखलाओ, ये वचन उन्होंने सुना, उस पर उन्होंने विश्वास किया। प्रभु के वचनों पर हमें विश्वास करने की जरूरत है। कुछ लोगों को विश्वास करने में बहुत कठिन लगता है, तकलीफ होती है। किसी इंसान ने और कोई तीसरे इंसान के बारे में कोई बात कही, तुरंत सुनकर विश्वास, भले वो बात सौ के सौ झूठ क्यों ना हो। इंसान को इंसान की बातों पर विश्वास बहुत जल्दी होता है, इंसान को ईश्वर की बातों पर विश्वास करने के लिए टाइम लगता है। इन लोगों ने, इन दस कोढ़ियों ने प्रभु की बात सुनी, उस पर विश्वास किया, इसलिए उन्होंने सवाल नहीं किया हम क्या दिखाएं, उन्होंने नहीं कहा, क्योंकि उन्होंने विश्वास किया। प्रभु ने कहा जाओ अपने को याजकों को दिखलाओ, उन्होंने विश्वास सुनने के बाद विश्वास किया। अगर प्रभु ने कहा जाओ याजकों को दिखलाओ, इसके मतलब यह है कि हम ठीक हो जाएंगे। एक दृढ़ विश्वास उनके अंदर था, उन्होंने विश्वास किया। उसके बाद और एक महत्वपूर्ण कार्य, सिर्फ विश्वास करके खड़े नहीं हुए वहां पर, जैसा आदेश हुआ उस आदेश का पालन किया। जाओ अपने को याजकों को दिखलाओ, वो निकल पड़े। हालांकि उस वक्त ठीक नहीं हुए थे, कोढ़ की बीमारी से ग्रसित थे। उन्होंने ईश्वर का वचन सुना, ग्रहण किया, उस पर विश्वास किया, उसके बाद उन्होंने वचन के अनुसार कार्य किया। बहुत ही जरूरी बात यह है भाइयों बहनों, प्रभु के वचन सुनना जरूरी है, ग्रहण करना जरूरी है, विश्वास करना जरूरी है, उसके बाद उस वचन के अनुसार कार्य करना बहुत ही जरूरी है। उन्होंने प्रभु के वचन के अनुसार कार्य किया। अगर मान लो ये प्रभु के वचन पर कार्य नहीं करते, प्रभु का वचन सुनते, प्रभु से प्रार्थना करते, प्रभु का वचन सुनते, विश्वास करते, खड़े रहते वहीं पर, कुछ चमत्कार होता नहीं होता। बहुत बार हम लोग चूक कर बैठते हैं, छोटी छोटी बातों को हम समझ नहीं पाते, हम चूक कर बैठते हैं। बड़े चमत्कार हमारे जीवन में होने वाले होते हैं, लेकिन थोड़ी सी हमारी गलती की वजह से वो महिमा हम नहीं देख पाते। मुझे मेरा कार्य करना है, ईश्वर अपना कार्य करता है। ईश्वर का कार्य मेरे जीवन में लागू हो तो मुझे अपनी ड्यूटी, अपना कार्य करना है, मुझे अपनी जिम्मेदारी निभानी है। अब इन्होंने क्या किया, जैसे आदेश दिया वैसे आदेश का पालन किया, वचन के अनुसार उन्होंने कार्य किया, मेहनत की, वो गए, इस विश्वास से गए, किसी ने शक नहीं किया, क्या दिखाएं, क्या होगा क्या नहीं होगा, कोई बातचीत नहीं, सीधा गए। बाइबल हमें बताता है ऐसा करने से, कैसा करने से, प्रभु के वचन सुनने से, ग्रहण करने से, विश्वास करने से और उसके अनुसार कार्य करने से रास्ते में वो ठीक हुए। प्रभु हम सबों को आशीष देना चाहता है, अद्भुत से कार्य करना चाहता है, चंगाई देना चाहता है, लेकिन वो देखना चाहता है क्या मैं उस प्रभु के वचन सुनने के लिए तैयार हूं, क्या मैं उस वचन पर विश्वास करने के लिए तैयार हूं, क्या मैं उस वचन के अनुसार कार्य करने के लिए तैयार हूं। अगर तैयार हूं तब चमत्कार मेरे जीवन में होंगे, चमत्कार आपके जीवन में होंगे, चमत्कार हम सबों के जीवन में होंगे। बस हमें अपना कार्य पूरा करना है। अगर हम केवल प्रभु को पुकारें, प्रभु दया कर, प्रभु दया कर, प्रभु ठीक कर दे, दर्द हटा दे, ये जॉब लगवा दे, ऐसा कर दे, वैसा कर दे, और उसके बाद कुछ मैं ही ना करूं, चमत्कार नहीं होंगे। प्रक्रिया देखिए, उन्होंने प्रभु को पुकारा, प्रभु ने प्रार्थना सुनी, प्रभु ने वचन सुनाया, इन्होंने वचन सुना, वचन ग्रहण किया, वचन पर विश्वास किया, और उसके बाद वचन के अनुसार उन्होंने कार्य किया। ये पांच बातें हैं।
चमत्कार होना हो, अद्भुत कार्य होना हो, ये पांच बातें हैं। सबसे पहले प्रभु को पुकारना और उसके साथ पश्चाताप, प्रभु के साथ रिश्ता जोड़ना, ये सब जरूरी है। प्रभु को पुकारना, प्रभु की बात सुनना, प्रभु की बात ग्रहण करना, उस पर विश्वास करना और प्रभु की बातों के अनुसार कार्य करना, ये पांच बातें बहुत ही जरूरी है। अगर ये पांच बातें हम करेंगे, चिन्ह चमत्कार मेरे जीवन में, आपके जीवन में, हम में से हर व्यक्ति के जीवन में होंगे, क्योंकि प्रभु तैयार है, तत्पर है। हम लोग तैयार नहीं है। हमने बस ऑर्डर कर दिया, प्रभु ठीक कर दो, उसके बाद कुछ नहीं किया, नहीं होगा। वो पूरा प्रक्रिया हम फॉलो करें, प्रभु का वचन सुने, ग्रहण करें, वचन पर विश्वास करें, वचन के अनुसार मेहनत करें, वचन के अनुसार कार्य करें। Hallelujah, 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 प्रभु का वचन कहता है, यदि तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी होता और तुम शहतूत के पेड़ से कहते वो कट के समुद्र में लग जा और वो तुम्हारी बात मान लेता।
Hallelujah, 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 hallelujah.
हमारा विश्वास कैसा है? हम हाथ बांध के रहेंगे, देखेंगे ये पेड़ कब उगड़ेगा, कब जाएगा, जब जाएगा तब हम मानेंगे हाँ बात सही है। कभी नहीं हो सकता। विश्वास पहले, उसके बाद मांगना, उसके बाद मिलना। हमारा डिमांड पहले जाती है, ये होगा तब मैं विश्वास करूंगा। ये इंसानों के साथ हो सकता है। प्रभु के साथ जब हम जाएंगे, विश्वास पहले, उसके बाद मांगना, उसके बाद मिलना। Hallelujah, hallelujah, यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद, यीशु को धन्यवाद, अब देखिए, इनकी प्रार्थना सुनी गई, इन्होंने वचन सुना, ग्रहण किया, विश्वास किया, वचन के अनुसार कार्य किया, रास्ते में ठीक हुए।
Hallelujah, hallelujah. यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद, यीशु को धन्यवाद।
ठीक होने के बाद की बात देखिए, ठीक होने के बाद कितने लोग लौट के आए? एक व्यक्ति, एक व्यक्ति लौट के आया। तो जब लौट के आया एक व्यक्ति और प्रभु के चरणों पर उसने उसने दंडवत किया, prabhu ki Aradhana की, प्रभु को धन्यवाद दिया, साष्टांग प्रणाम किया प्रभु के सामने, घुटनों के बल वो आया, अपनी कृतज्ञता उसने व्यक्त की, प्रकट की, आभार प्रकट किया। तब प्रभु सवाल करता है, क्या दसों निरोग नहीं हुए तो बाकी नौ कहां गए?
अब यह रेशियो देखिए, दस लोग थे, दस लोगों ने पुकारा, विश्वास किया प्रभु पर, कार्य किया, दसों के दस ठीक हुए। अब रेशियो यह बताता है नौ लोग, नौ लोग यानी कि नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट लोग इतना ही चाहते हैं हमारा शरीर ठीक ठाक रहे, शरीर सही, शरीर सही सलामत रहे, कोई पीड़ा ना हो, कोई तकलीफ ना हो, कोई बीमारी ना हो। शरीर को बचाने की होड़ में है नाइन्टी परसेंट लोग। टेन परसेंट लोग आत्मा को बचाना चाहते हैं। देखिए दुनिया में क्या हो रहा है, यही रेशियो चल रहा है। नाइन्टी परसेंट लोग केवल शरीर ठीक ठाक रहे, सब सही है, कैसे है, बढ़िया है। बीमार पड़ने पर तुरंत भागेंगे, पैसा नहीं है कहीं से भी पैसा उधार लाके इलाज होगा, करना भी चाहिए। मैं ये नहीं कहता हूं कि नहीं करना, करना चाहिए, लेकिन आत्मा को बचाने की बारी आती है, साल हो जाता है, दो दो साल हो जाता है, दस दस साल हो जाते हैं, पाप स्वीकार नहीं है। लोग सोचते हैं खूब खाएं पिए, शरीर हट्टा कट्टा रहे और सबको सही है। नहीं, प्रभु सवाल करता है, प्रभु सवाल करता है, कहां गए लोग? मैंने इतना कुछ दिया, इतना कुछ किया, उसके बाद लोग कहां गए? प्रभु सवाल करता है। अब एक व्यक्ति जो लौट के आया प्रभु को धन्यवाद देने के लिए, दंडवत करने के लिए, प्रभु की शुक्रिया अदा करने के लिए आया, उस व्यक्ति के साथ क्या हुआ ये देखिए, बहुत गहराई से इस बात को समझ लीजिए। प्रभु ने कहा बाकी नौ कहां गए? सवाल किया। और इस व्यक्ति से क्या कहा प्रभु ने? इस परदेशी को छोड़ा और कोई नहीं मिला जो लौट कर ईश्वर ईश्वर की स्तुति करे। तब उन्होंने उससे कहा, प्रभु ने इस व्यक्ति से कहा, उठो जाओ, तुम्हारे विश्वास ने तुम्हारा उद्धार किया है। उद्धार यानी कि तुम्हारी मुक्ति हुई है। इसका अर्थ यह है तुम स्वर्ग राज्य में जीने के लिए चुने गए हो। You have been selected to enjoy the eternal bliss. You have been selected. इसका अर्थ यह है।
यानी कि अब तक तुम्हारा शरीर बीमार था, शारीरिक बीमारी मैंने ठीक कर दी। अब शारीरिक बीमारी के साथ साथ जब तुमने इस बात का एहसास किया कि ईश्वर ने मेरे साथ इतना बड़ा काम किया, तुमने आके दंडवत किया, उस prabhu ki Aradhana की और उसको धन्यवाद दिया, तब उसके फलस्वरूप प्रभु ने क्या किया, उसकी आत्मा को ठीक किया। आत्मा तुम्हारी बच जाएगी, तुम्हारा उद्धार हुआ है, you have been saved. कितनी बड़ी आशीष देखी है। हम लोग मिस कर बैठते हैं ये आशीष। लोगों का टारगेट क्या होता है? साधना में गए, प्रार्थना में गए, क्या करने के लिए? शुगर की बीमारी हो, अन्य कोई बीमारी हो, ये बीमारी हो, वो बीमारी हो, ठीक हो जाए, बड़े खुश। शरीर चाहे जितना मर्जी आप संभालें, सजाएं, संवारें, ख्याल रखें, ध्यान रखें, करना चाहिए, लेकिन शरीर साथ नहीं जाएगा। इस धरती के मिट्टी से बनाया हुआ या मिट्टी का पुतला, कमी कमजोरों से भरा हुआ ये मिट्टी का पुतला मिट्टी में ही दफनाया जाएगा। इसलिए शरीर को जितना ध्यान हम देते हैं, उससे ज्यादा ध्यान हमें आत्मा की ओर देने की जरूरत है। उस आत्मा जो है अजर है, अमर है, अनंत काल के लिए है। उस आत्मा की देखरेख हम करें। जैसे शरीर के लिए हम भागदौड़ करते हैं, जरा सा कुछ लग गया यहां पर तुरंत अटेंड करते हैं, होना चाहिए। पाप के ऊपर पाप हम करते हैं, गलती के ऊपर गलती करते हैं, कोई पछतावा नहीं है, कोई पाप स्वीकार नहीं। हर संडे गए, परम प्रसाद लिया, क्या लिया पता भी नहीं। आत्मा पर ध्यान दें। शरीर को अमीर से अमीर लोग आज तक बचा के नहीं रख पाए। शरीर के समय सीमा होती है। जब प्रभु ने निर्धारित किया इतने समय के लिए शरीर है, उसके बाद उसको जाना ही जाना है, उस मिट्टी में मिलना है। लेकिन शरीर के साथ मैं बर्बाद ना हो जाऊं, मुझे बचना है। इसलिए प्रभु के पास जाएं, प्रभु की स्तुति करें, प्रभु को धन्यवाद दें, प्रभु का जय जयकार करें, प्रभु का वचन सुनें, विश्वास करें, वचन के अनुसार कार्य करें, और प्रभु हमें हमारा उद्धार करेगा। सबसे बड़ी आशीष है उद्धार पाना, मुक्ति पाना सबसे बड़ी आशीष है। अगर सब कुछ हमने पा लिया, मुक्ति नहीं पाई, उद्धार नहीं हुआ हमारा, सब बेकार, फेल है हम। इसलिए प्रभु अपने वचन के द्वारा कहता है, यदि तुम सारे संसार को अपने हाथ में कर लो, हासिल कर लो, लेकिन अपनी आत्मा गवा दो, तो इससे क्या लाभ होगा? कोई लाभ नहीं। भाइयों बहनों, प्रभु हम सबों से बातें कर रहा है आज के दिन में। प्रभु हमें सिखाता है, हमें बताता है, हम इस बात को समझें। प्रभु हम सबों से क्या कहता है, इस बात को समझें। शरीर की देख देख रेख करें, परवरिश करें, ख्याल रखें। कितना कुछ करते हैं शरीर के लिए, बाप रे बाप। थोड़ा त्वचा काला है तो गोरा होने के लिए क्या क्या क्रीम, मोटा है तो पतला होने के लिए क्या क्या करते हैं, पतला है तो मोटा होने के लिए, नाटा है तो लंबा होने के लिए। और इन सारे बातों को देखा जाए कितना ख्याल रखते हैं। और इसी प्रकार से अगर हमारा ख्याल हमने हमारी आत्मा का रखा होगा, कितना सुंदर हमारा जीवन होगा, कितना सुंदर जीवन होगा। वो नौ लोग ठीक हुए कोढ़ की बीमारी से, अपने घर चले गए, लौट के प्रभु के पास नहीं आए। हो सकता बाद में दोबारा बीमारी लगी होगी उनको, दूसरा कोई बीमारी, कोई फायदा कुछ हुआ? बस इतना जरूर हुआ, शरीर स्वस्थ हुआ, घर लौट गए, हासिल कुछ नहीं हुआ। इस एक व्यक्ति को सब कुछ हासिल हुआ, शरीर भी सुरक्षित रहा उसका, आत्मा भी बच गई, स्वर्ग जाने का वीजा भी उसको मिला, टिकट मिला स्वर्ग जाने का। और ऐसी घोषणा प्रभु ने की, तुम्हारे विश्वास ने तुम्हारा उद्धार हुआ है। ये आशीष हम सबों को मिलनी चाहिए। इसलिए भाइयों बहनों, हम केवल शारीरिक संबंधित सारी बातों से आशीष पाने के लिए प्रभु के पास ना जाएं। प्रभु जानता है हम तकलीफ में हैं, पीड़ा में, परेशानी में हैं। आत्मा हमारी स्वस्थ रहेगी, शरीर अपने आप स्वस्थ हो जाएगा। ध्यान रखें, शरीर के साथ साथ आत्मा का बहुत ही ज्यादा ध्यान रखें। आत्मा अजर है, अमर है। कुछ लोग ये भी कह लेते हैं मरने के बाद किस क्या होता है क्या नहीं होता, किसको क्या पता। बाइबल हमें बताता है मरने के बाद क्या होता है। मरने के बाद इंसान तब भी जीता है। मृत्यु में केवल शरीर मरता है। जब इंसान जीता है वो या तो स्वर्ग में जिएगा या फिर नरक में जिएगा। इसलिए इस बात का, इस भूल में ना रहें, मर जाएंगे तो सब खत्म हो जाएगा। खत्म केवल शरीर होगा, हम नहीं मरेंगे।
तो अगर जीना ही है तो हम स्वर्ग में जिए, नरक हमारा जगह नहीं है। हम सबों के लिए प्रभु मसीह ने जगह तैयार कर रखी है स्वर्ग में, और वो जगह पर हमें जाना है, उधर पहुंचना है। इसलिए हमारी दृष्टि उस स्वर्ग में लगाते लगा के रखें, उसके अनुसार जीवन व्यतीत करें, तब जाके हम आनंद मनाएंगे उस प्रभु के सानिध्य में, स्वर्ग राज्य में, संतों के दूतों के संगत में अनंत काल का जीवन हम बिताएंगे। तो आइए भाइयों बहनों, आज के दिन में प्रभु ने हम सबों से बातें की, प्रभु का वचन हमने सुना। इस वचन के अनुरूप हम कार्य करें, मेहनत करें, परिश्रम करें। जो प्रभु के दृष्टि में ठीक नहीं है, अच्छा नहीं है, उसको बाहर करें हमारे जीवन से। जो कुछ भी अच्छा है उसी में आगे बढ़ें, निरंतर प्रभु के सानिध्य में रहें, प्रभु से जुड़े रहें, विश्वास में मजबूत हो जाएं और इस प्रकार से सुंदर जीवन हम सभी बिताएं। वही प्रभु हम सबों को बहुतायत की आशीष प्रदान करें।
जीवन दाता जीवन देने आजा, मेरा जीवन नया बनाने आजा।
जीवन दाता जीवन देने आजा, मेरा जीवन नया बनाने आजा।
जीवन दाता जीवन देने आजा, मेरा जीवन नया बनाने आजा।
जीवन दाता जीवन देने आजा, मेरा जीवन नया बनाने आजा।
सब लोग गाएंगे एक साथ। यीशु आजा, यीशु आजा, सब लोग मिलके यीशु आजा, यीशु आजा। चंगाई दाता चंगाई देने आजा, स्वास्थ्य दाता स्वास्थ्य देने आजा।
चंगाई दाता चंगाई देने आजा, स्वास्थ्य दाता स्वास्थ्य देने आजा।
तालियां बजाते हुए यीशु आजा, यीशु आजा, गाएं यीशु
आजा,
यीशु को बुलाएंगे,
यीशु आजा।
मेरे यीशु मेरे प्रभु आजा, मेरे दिल में मेरे घर में आजा।
मेरे यीशु मेरे प्रभु आजा, मेरे घर में मेरे दिल में आजा।
मेरे यीशु मेरे प्रभु आजा, मेरे दिल में मेरे घर में आजा।
मेरे यीशु मेरे प्रभु आजा, मेरे दिल में मेरे घर में आजा।
तालियां बजा के यीशु आजा, यीशु आ, यीशु आएंगे छुटकारा लेके। आजा यीशु आजा, आनंद दाता आनंद देने आजा, आत्मा दाता आत्मा देने आजा।
आनंद दाता आनंद देने आजा, आत्मा दाता आत्मा देने आजा।
आनंद दाता आनंद देने आजा, आत्मा दाता आत्मा देने आजा।
आनंद दाता आनंद देने आजा, आत्मा दाता आत्मा देने आजा।
जोरदार ताली के साथ आजा यीशु आजा, सब लोग मिलकर गाएं यीशु आजा, यीशु आजा। Hallelujah hallelujah hallelujah, hallelujah hallelujah hallelujah,
hallelujah hallelujah hallelujah.
स्तुति में जाएंगे, प्रभु की तारीफ करेंगे।
Hallelujah hallelujah,
Hallelujah hallelujah hallelujah, hallelujah hallelujah hallelujah,
hallelujah hallelujah hallelujah.
अपनी आंखें बंद रखेंगे और तारीफ करते जाएं। यीशु तेरी आराधना हो, यीशु तेरी ही महिमा हो।
Hallelujah hallelujah hallelujah, hallelujah hallelujah hallelujah.
यीशु तू मेरे जीवन में आजा, यीशु तू मेरे परिवार में आजा।
Hallelujah hallelujah.
तालियां बजाते हुए प्रभु की तारीफ करें।
Hallelujah hallelujah hallelujah.
यीशु स्वर्ग द्वार खोल दीजिए, मेरा जीवन बदल दीजिए।
Hallelujah hallelujah hallelujah, Hallelujah hallelujah hallelujah.
धन्यवाद यीशु।
आत्मा का तूफान आए, तेरे आत्मा से भर जाए।
Hallelujah, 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 hallelujah.
एक नया मसीह बना, तेरे वचनों पे चलना सिखा।
Hallelujah, hallelujah.
गाइए गाइए, तालियां बजाते हुए तारीफ करें।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
जैसा तू चाहे मैं वैसा बन जाऊं, जैसा तू चाहे मैं वैसा ही जीऊं।
Hallelujah, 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 hallelujah.
एक आनंद मैं जीवन में जीऊं, तेरे आत्मा से संचालित रहूं।
हालेलुया।
जोरदार तारीफ करेंगे इस समय परमेश्वर की।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
तेरे वचनों पे चलता रहूं, तेरे वचनों से जीता रहूं।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
यीशु रोगियों को चंगा करना।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
यीशु रोगियों को चंगा करना।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
तेरे आत्मा से हमें भरना।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
यीशु स्वर्ग द्वार खोल देना।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
यीशु तारीफ हम करते हैं। Hallelujah, hallelujah,
hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
hallelujah, hallelujah, hallelujah.
छुटकारा दे दीजिए।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
अंधों को आंखें दे दीजिए।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
लंगड़े भी चलने लगे। आमीन।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
गूंगे भी बोलने लगे। तारीफ।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
कोढ़ियों को शुद्ध करना,
हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया।
तेरी महिमा दिखा देना,
हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया।
यीशु जीवन में आ जाना,
हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया।
एक साथ मिलके हालेलुया हालेलुया, जोरदार ताली बजा के हालेलुया हालेलुया, तारीफ करो परमेश्वर की। हालेलुया हालेलुया हालेलुया, गाएं hallelujah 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 hallelujah, गाएं हालेलुया। प्रभु का अनुग्रह बरस रहा है। हालेलुया हालेलुया, गाएं hallelujah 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 hallelujah, बोलो हालेलुया। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। तालियां बजाते हुए प्रभु की तारीफ कर रहे इस समय। प्रभु का अनुग्रह इस समय बरस रहा है। Hallelujah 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 hallelujah, गाएं hallelujah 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 hallelujah. अपने अपने शब्दों में प्रभु की स्तुति और आराधना करते जाइए। Hallelujah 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 hallelujah. चला बारिया ला बारा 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 शला बारा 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 शला बारा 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 शला बारा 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 बारा। Touch Lord, touch Lord, touch Lord, touch Lord, touch Lord, touch Lord. स्पर्श कीजिए, छूइए, छूइए, छुटकारा, deliverance, mighty anointing, mighty deliverance. Libra साखारा बारिया ला बारा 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 बारा। छूले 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 छूले। Hallelujah hallelujah hallelujah. शला बारा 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 शला बारा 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 बारा।
कोई है जो नशे से छुटकारा पाना चाहता है, प्रभु आपको इस नशे की दुष्ट आत्मा से छुटकारा देते हैं। कोई है जो अश्लीलता में जीवन व्यतीत करता है, हर प्रकार की गंदी चीज़ें में फंसा हुआ है, प्रभु आपको इससे आज़ाद करता है। कोई है जो अपने जीवन में बहुत निराश है, हताश है, घर में बहुत समस्या है, तंगी है, मुसीबत है, परेशानी है, परंतु प्रभु कहता है चिंता मत कर, मैं तेरा स्वर्गीय पिता हूँ, मैं पवित्र हूँ, तू मेरे लिए पवित्र बन और कल तेरी आंखों के सामने मैं चमत्कार करूंगा। कोई है जो अपराध बोध में इस वक्त बहुत ज़्यादा फंसा हुआ है, परमेश्वर आपको पवित्र करता है, शुद्ध करता है आप, क्योंकि वो क्षमा करने वाला परमेश्वर है। वो कहता है मैं तुम्हारे पापों को तुमसे इतना दूर कर दूंगा जितना पूरब से पश्चिम दूर है। इसलिए अपराध बोध को त्याग कर प्रभु के सामने नतमस्तक हो जाना और वो आप पर रहम खाएगा। वो रहम खाने वाला परमेश्वर है, तरस खाने वाला परमेश्वर है, बच्चों को आशीष प्रदान करने वाला परमेश्वर। उसने बच्चों को गले से लगाया और उन्हें आशीष प्रदान की। कोई है जो श्रापों से ग्रसित है, परमेश्वर आपके पूर्वजों के श्रापों से और आपके जीवन से जो श्राप लगे हुए हैं, गलतियां हो गई, कमजोरियां हो गई, परमेश्वर का नाम व्यर्थ लिया, मूर्ति पूजा की, वस्तु शास्त्र में विश्वास किया और अनेक ऐसी बातों को पर चलने की कोशिश की है, परमेश्वर आपको क्षमा करता है। परमेश्वर की हजूरी में आना और वचन के अनुसार आचरण करना और परमेश्वर आपको उन्नति प्रदान करेगा। प्रभु ये कहता है मैं तेरे अन्न जल और तेरे भंडारों को आशीष दूंगा, बीमारियां तुझसे दूर रखूंगा, बीमारियां तुझसे दूर रखूंगा, बस तू मुझ पे भरोसा कर, अपनी बुद्धि पे निर्भर मत रह, मैं तेरे साथ चलूंगा, मैं तेरे संग रहूंगा। प्रिय मसीहों, आप में से बहुत सारे लोगों को प्रभु स्पर्श कर रहा है, मसा प्रदान कर रहा है। हर प्रकार की बदकारी, बुराई की आत्मा, अश्लीलता, नवयुवक युवतियों को विशेष रूप से आज जितनों ने ये वचन सुना है, परमेश्वर आपको छूना चाहता है, चंगा करना चाहता है। अगर आप उसकी बात मानने को तैयार हैं तो प्रभु कहता है कि मैं तुझको इतना ऊंचा उठाऊंगा, मैं तुझे वो बातें सिखाऊंगा, ऐसे रहस्यों को बताऊंगा कि जिनको तू अब नहीं समझता, परंतु तू आने वाले जीवन में उसको समझेगा। इसलिए वादा कर लेना परमेश्वर से, वो आपको हर जगह जहां भी लेकर जाएगा वहां पर उन्नति, सम्मान और आदर वहां पर आपको दिलाएगा। आपके घर में जीवन में कमी ना होगी। यीशु आपके साथ है, वो आपको प्यार करता है, आपको उसने चुना है और आपको उसने पवित्र किया है, इसलिए उसके बुलावे के अनुसार आचरण करते जाना। कोई है जो लकवे के रोग से पीड़ित है, प्रभु यीशु आपको चंगाई देता है। कोई है जो रक्त स्राव की बीमारी से, लिकोरिया की बीमारी से पीड़ित है, प्रभु यीशु का लहू आपकी नस नस में बहने लगे। कोई है जो गलत रिश्तों में है, तौबा करना और उनसे बाहर आना, क्योंकि प्रभु कहता है, वचन में हमने सुना, संत पौलुस कहता जो बुराई करता है, जो पाप में जीवन बिताता है, वो उसे छोड़े और वो प्रभु की ओर अभिमुख हो जाए, क्योंकि ये उपयुक्त समय है। लौट के चले आइए प्यारे भाइयों और बहनों, लौट कर चले आइए। प्रभु कहता आ मेरे बेटे, आ मेरे बेटे, लौट कर चला, मुझसे दूर रहकर तो कुछ भी नहीं कर सकता, मेरे मेरे सिवा तो कुछ भी नहीं कर सकता है, मुझसे दूर रहकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो। इसलिए प्रियजनों, आज जितने लोगों को परमेश्वर ने ये वचन दिया है, प्रभु आपको आमंत्रित कर रहा है, आ मेरे बेटे, तू दूर दूर क्यों है, तू दूर दूर क्यों है। प्रभु का वचन ये कहता है कि अगर तुम लोगों में से कुछ लोग बीमार हो तो अपने कुकर्मों के कारण, इसलिए उन अंधकार के कुकर्मों को छोड़कर आइए, प्रभु के पास लौटकर चले आइए और प्रभु आपके घर को आबाद करेगा। आपके बच्चे दुर्दिन नहीं देखेंगे, आपके बच्चे उन्नति प्राप्त करेंगे, आपके घर से, आपके शरीर से वो बीमारियों को दूर रखेगा, आपके भंडारों को, आपकी तिजोरी को आशीष प्रदान करेगा। आप जो कमाई करते हैं उससे आपको संतुष्टि मिलेगी, बशर्ते कि आप पवित्रताई का जीवन जिएं। आपके जीवन में जो कष्ट है प्रभु दूर करेगा। आइए प्रभु के पास लौटें और प्रभु से क्षमा मांगें।
ऐ मेरे बेटे, दूर दूर क्यों है, ऐ मेरे बेटे, दूर दूर क्यों है, दूर दूर ना जा, लौट के तू आ, दूर दूर ना जा, लौट के तू आ, लौट के तू आ, लौट के तू आ। ऐ मेरे बेटे, दूर दूर क्यों है, ऐ मेरे बेटे, मुझसे दूर जाते हो क्यों, क्यों पास आते नहीं,
मुझसे दूर जाते हो क्यों, क्यों पास आते नहीं,
मुझसे दूर जाते हो क्यों, क्यों पास आते नहीं,
मुझसे दूर जाते हो क्यों, क्यों पास आते नहीं,
तेरे लिए मैंने जान दी, लहू बहा दिया, तेरे लिए मैंने जान दी, लहू बहा दिया, कि तुझको जीवन मिले, कि तुझको जीवन मिले। ऐ मेरे बेटे, दूर दूर क्यों है, मेरे बेटे, दूर दूर क्यों, दूर दूर ना जा, लौट के तू आ, लौट के तू आ, लौट के तू आ, लौट के तू आ।
मैं प्रार्थना करता हूं आप सभी के लिए जो बड़ी श्रद्धा और भक्ति के साथ आज के इस वचन को सुन रहे हैं और इस स्तुति प्रशंसा में भाग ले रहे हैं, प्रभु आप लोगों को स्पर्श करे। जितने भी लोग इस वक्त आत्मा और हृदय की सच्चाई से एक हैं, इन चंगाइयों को और अनॉइंटिंग को आप रिसीव करें। घुटनों पर आ जाएं, जो खड़े हो सकते हैं तो खड़े हो जाएं, हाथों को उठाएं। निसंतान दंपति, मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगा। नवयुवक और युवतियां, प्रभु आप पर अधिकार ले, बच्चों पर अधिकार ले। जिद्द की आत्मा आपके शरीरों से निकले, क्रोध, ईर्ष्या, द्वेष की, निंदा की आत्मा, दुष्ट शक्तियां आपके शरीरों परिवारों से निकलें और जल के राख हो जाएं। परमेश्वर आज अपने दास के द्वारा आप सभी लोगों को शांति की आशीष प्रदान करे। <clears throat> दया करने वाले, चंगा करने वाले यीशु राजा, आज तेरे वचन के द्वारा जो अनंत जीवन देता है, इन बच्चों के जीवन में शांति आ जाए, चंगाई आ जाए। हे प्रभु, जो गर्भ की सूजन से, रक्तस्राव से, लिकोरिया सफेद दागों से, रसौलियों से, शरीर की गांठों से पीड़ित हैं, पेनक्रियास की समस्या से, किडनियों के रोग से, लीवर की बीमारी से, हे प्रभु डिमेंशिया की बीमारी से, मानसिक बीमारियों से पीड़ित हैं, इन्हें अपने पवित्र हाथ से स्पर्श कर दे और इन्हें चंगाई प्रदान कर। तेरा वचन जो इन्होंने सुना है आज के इस संध्या के समय इनके जीवन में पूरा हो जाए। इनके घर, इनके चौखट, इनके बिछौनों पर, इनके बिस्तरों पर, इनकी गाड़ी पर, इनके दफ्तर पर, इनकी पढ़ाई लिखाई किताबों पर तेरा आशीर्वाद उतरे। इनके घर के चारों ओर तेरे रक्षा स्तंभ लगे। सारी बुराई की और अंधकार की शक्तियां तेरे वचन के सामर्थ्य से जल के राख हो जाए।
हे प्रभु, मैं तेरे सामर्थी नाम से आदेश देता हूं। तेरा वादा है जो मेरा जो मुझ पर विश्वास करेगा मुझसे भी बड़े महान कार्य करेगा। हे प्रभु यीशु, आज तेरी महिमा तेरे इन बच्चों के जीवन में प्रकट होने दे और इन्हें तेरी महिमा के लिए इस्तेमाल कर। तेरे वचन के अनुसार इनका मसीही जीवन महिमा प्राप्त करे। इनके बच्चों के और इनके रिश्तेदारों, माता पिता, बुजुर्गों के जीवन में आशीष आए, विशेष रूप से जो रिटायर हैं और घर पर हैं। हे प्रभु यीशु, इन्हें तो आशीष, सांत्वना और हिम्मत प्रदान कर। मैं तेरा दास इन हाथों को मूसा के जैसे उठाता हूँ, तेरी इस प्रजा के लिए, कलीसिया के लिए प्रायश्चित करता हूँ। इन पर दया कर और अपने दास की प्रार्थना को सुन ले और उसे पूरा करने की कृपा कर। हम ये प्रार्थना करते हैं उद्धारकर्ता यीशु प्रभु के द्वारा,
आमीन।
आमीन। समर्पण है प्रभु यीशु, समर्पण है प्रभु
प्रभु यीशु, समर्पण है प्रभु यीशु, समर्पण है प्रभु यीशु।
अपने जीवन को, अपने घर को,
अपने जीवन को, अपने घर को,
अपने बच्चों को, माता पिता को,
अपने बच्चों को, माता पिता को,
तेरे पास लाया हूँ,
तेरे पास लाया हूँ।
समर्पण है प्रभु यीशु, समर्पण है प्रभु यीशु,
समर्पण है प्रभु यीशु, समर्पण है प्रभु यीशु।
अपनी मेहनत को, धन संपत्ति को,
अपनी मेहनत को, धन संपत्ति को,
अपने बिजनेस को, काम काज को,
अपने बिजनेस को, काम काज को,
अपनी पत्नी को, अपने पति को,
अपने पत्नी को, अपने पति को,
तेरे पास लाया हूँ,
तेरे पास लाया हूँ।
समर्पण है प्रभु यीशु, समर्पण है प्रभु यीशु,
समर्पण है प्रभु यीशु, समर्पण है प्रभु यीशु।
अपने घर को, सभी बुजुर्गों को,
अपने घर को, सभी बुजुर्गों को,
सभी पुरोहितों को, धर्म संगियों को,
सभी पुरोहितों को, धर्म संगियों को,
तेरे पास लाया हूँ,
तेरे पास लाया हूँ। समर्पण है प्रभु यीशु, समर्पण है प्रभु यीशु, समर्पण है प्रभु यीशु, समर्पण है प्रभु यीशु।
हम पवित्र संस्कार की आशीष ग्रहण करें। प्रभु हमें आज की रात्रि रूह का मसा प्रदान करें। पवित्र पवित्र
परम प्रसाद की आराधना हो, स्तुति हो, महिमा हो, सदा सर्वदा। पवित्र पवित्र परम प्रसाद की आराधना हो, स्तुति हो, महिमा हो, सदा सर्वदा। पवित्र पवित्र परम प्रसाद की आराधना हो, स्तुति हो, महिमा हो, सदा सर्वदा।
बदल गया बदल गया मेरा सारा जीवन बदल गया।
बदल गया बदल गया मेरा सारा जीवन बदल गया।
बदल गया बदल गया मेरा सारा जीवन बदल गया।
बदल गया बदल गया मेरा सारा जीवन बदल गया।
सब लोग आएंगे। रूहे पाक दी संगत दे नाल,
रूहे पाक दी संगत दे नाल,
रूहे पाक दी संगत दे नाल, रूहे पाक
दी संगत दे
ओ उठना बैठना बदल, जोरदार ताली बजा के। बदल गया बदल गया मेरा सारा जीवन बदल गया बदल गया मेरा सारा जीवन
बदल गया। बदल गया।
रूहे पाक दी संगत दे नाल,
रूहे पाक दी संगत दे नाल,
रूहे पाक दी संगत दे नाल,
रूहे पाक दी संगत दे
ओ उठना बैठना बदल, जोरदार तालियों के साथ। बदल गया बदल गया मेरा सारा जीवन बदल गया बदल गया मेरा
बदल गया। सारा जीवन बदल गया।
मिल गया मिल गया मेरा यीशु मुझको मिल गया।
मिल गया मिल गया मेरा यीशु मुझको मिल गया।
मिल गया मिल गया मेरा यीशु मुझको मिल गया।
मिल गया मिल गया मेरा यीशु मुझको मिल गया।
ढूंढा उसे जब दिल से मैंने,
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 ओ यीशु मुझको मिल ही गया। बदल गया बदल गया बदल गया मेरा सारा जीवन बदल गया बदल गया मेरा सब लोग मिलकर गाएं, बदल गया, बदल गया मेरा सारा जीवन, हालेलुया।
बदल गया। सारा
बदल गया, बदल गया मेरा सारा जीवन, बदल गया,
बदल गया, बदल गया मेरा सारा जीवन बदल गया। बोलो प्रभु यीशु मसीह के नाम की
जय।
सबको जय यीशु की। प्रभु आपको आशीष दे। आज का जो कलाम आपने सुना है आपके जीवन को और आपके परिवार को बदल दे। शुभ रात्रि, गुड नाइट। प्रभु की आशीष में सदा बने रहें और इस लिंक को मित्रों के साथ अवश्य साझा करें। जय यीशु।